तो ये रहा फ्रेंड मेरा आज का पहला क्वेश्चन। तो चलिए आप लोग जल्दी से बतलाइए इसका आंसर क्या होगा। और अभी हम लोग DRDO mts exam के लिए मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, जैसे कि आप लोगों को दिख रहा होगा। और आज मैं बता दूं, आज हम लोग केवल और केवल न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे मैथ में, क्योंकि आपको पता होना चाहिए आपके डीआरडीओ पेपर में न्यूमेरिकल एबिलिटी से क्वेश्चन बनेंगे और 9 से 10 क्वेश्चन आपको जरूर देखने मिलेंगे न्यूमेरिकल एबिलिटी से। तो आज हम लोग केवल और केवल न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और देखेंगे किस किस तरीका से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये जो सारे सिंप्लीफिकेशन होते हैं ना, वो सारा आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी के ही अंदर में आता है, ठीक है। तो चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, तो जल्दी से आप लोग ट्राई करो, बताओ इसका आंसर क्या होगा। और यहाँ पर क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में है, तो किसी को भी कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से मुझे बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो देखो यहाँ पर आपको इसको सॉल्व करने बोला है, तो ध्यान से देखो आप ये वाले को पहले सबसे पहले देखो, यहाँ पर आपको root eight minus root seven है वन बाई करके। तो सबसे पहले अगर आप इस वाले को देखते हो तो क्या आपको दिख रहा है, ध्यान से देखो root nine minus root eight. अगर आप इसको ऊपर नीचे रेशनलाइज करोगे तो ये क्या हो जाएगा, root nine plus root eight हो जाएगा, और नीचे भी आपका क्या हो जाएगा, root nine plus root eight हो जाएगा। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर में root nine plus root eight और नीचे देखो ध्यान से a minus b a plus b, यानी a square minus b square के फॉर्म में आ चुका है। तो 9 से 8 जाएगा क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। यानी अब आपको समझ आ गया होगा, यानी आप इसको जब सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, root nine plus root eight आएगा। ध्यान से देखो root nine plus root eight. अब आगे भी आपका नंबर देखो क्या है, एट रूट एट और रूट सेवन है। अब इसको भी सॉल्व करोगे तो क्या आएगा आपका, नीचे में माइनस है तो ऊपर क्या आएगा, प्लस में आएगा, मगर यहाँ पर आपका माइनस ऑलरेडी है तो ये क्या हो जाएगा आपका, यानी root eight minus root seven हो जाएगा। वैसे ही यहाँ पर भी देखो माइनस है तो ऊपर नीचे क्या आएगा, प्लस आएगा, यानी आपका क्या हो जाएगा प्लस में root seven plus root six हो जाएगा। तो इसी तरीका से ये सारे में देखो माइनस है प्लस है, तो यहाँ होगा क्या, root eight root eight minus root eight cut जाएगा, यहाँ से ये भी कट जाएगा, यहाँ से ये भी कट जाएगा, तो ये सारा चीज़ आपका कट जाएगा। लास्ट में आपका बचेगा क्या, लास्ट में केवल आपका रूट फोर बचेगा, चूंकि आपको पता है ये माइनस है तो ऊपर में क्या होगा, प्लस होगा, यानी आप बोल सकते हो लास्ट में क्या बचेगा आपका, केवल रूट नाइन और लास्ट में बचेगा रूट फोर। अब आप देख सकते हो यानी रूट नाइन का वैल्यू क्या हो जाएगा, बाहर निकलेगा तो तीन हो जाएगा और रूट फोर बाहर निकलेगा तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी तीन प्लस दो पाँच, correct answer option number third. Clear है, उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को समझ आया होगा। और यहाँ पर मैं केवल स्टेप इसलिए करके दिखा रहा हूँ ताकि सभी लोगों को समझ आए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। अब यहाँ पर क्या बोला, यदि x एक ऐसा पूर्ण वर्ग है, पूर्णांक है कि seven seven less than two x minus three less than seventeen है, तो x का मान क्या होगा। यानी क्या बोल रहा है कि x कोई एक परफेक्ट स्क्वायर है, इंटीजर है, आपको बताना है कि x का वैल्यू क्या होगा। और यहाँ पर एक छोटा सा कंडीशन दे रखा है कि seven less than two x minus three और फिर two x minus three less than है सेवनटीन से। बताओ इसका आंसर क्या होगा।
तो सिंपली आप यहाँ पर ऑप्शन का यूज कर सकते हो। साफ साफ बोल रखा है कि x कोई परफेक्ट स्क्वायर है, तो ऑप्शन में देखोगे तो ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है। अब बात करेंगे, अगर आप यहाँ पर देखना चाहो तो देखो seven less than two x minus three. अब अगर हम ऑप्शन पहला रखते हैं तो क्या हो जाएगा, पच्चीस दो पचास हो जाएगा, पचास में से तीन जाएगा कितना हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा। तो ये कंडीशन तो सेटिस्फाई कर गया, मगर ये वाला कंडीशन आपका गलत हो गया कि नहीं हो गया, क्योंकि 47 ज़्यादा है 17 से, तो ये तो गलत हो गया। तो अब आप देख सकते हो आगे, यानी यानी अगर बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, सेवन लेस देन, अगर मैं नौ रखता हूं तो क्या हो जाएगा, नौ दो अठारह, अठारह में से तीन जाएगा पंद्रह हो जाएगा, और ये आपका सेवनटीन, यानी ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है कि सेवन आपका छोटा है पंद्रह से, पंद्रह आपका छोटा है सत्रह से, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो, सिंपली है, इसको सॉल्व करो, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखो, ध्यान से देखो, नंबर को देखो पहले कि नंबर किस तरीका से दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ दो सौ छप्पन दो बार है, एक सौ चौवालीस दो बार है। तो आपके दिमाग में कुछ आपको क्लिक कर रहा है क्या, two five six into two five six, one four four into one four four. नीचे में अगर मैं two five six minus one four four लिख दूँ तो बताओ कोई प्रॉब्लम है? आप लोग खुद ही देख के बताओ। दो सौ छप्पन में से एक सौ चौवालीस घटाऊंगा तो मेरा क्या आ जाएगा, एक सौ बारह आ जाएगा, यानी ये सब कुछ सही है। अब आप देख सकते हो अगर आप इसको ए मानते हो, यानी ए ए, इसको बी बी और नीचे वाला ए बी, तो अब आपका समझ आ रहा है कि क्या बन गया, यानी बन क्या चुका। मैं सबको हटाता हूँ, सबको हटा रहा हूँ, ठीक है, सब चीज़ हटा रहा हूँ। तो अब आप समझ गए हो, यानी A square minus B square और नीचे में क्या था ए माइनस बी। अब आप जानते हो इसका मतलब क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो नीचे में आपका क्या था ए माइनस बी, तो ये ये ना कट जाना है, यानी दोनों को बस जोड़ दो, तो दो सौ छप्पन को एक सौ चौवालीस से जोड़ दो तो क्या हो जाएगा आपका तीन सौ और चार सौ। Correct answer option number second. Clear. तो ये सब चीज़ केवल समझ के ऊपर है, आपको करना नहीं है। मैं यहाँ पर केवल स्टेप दिखा रहा हूँ ताकि सभी लोगों को समझ आए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैंने आज जितना भी क्वेश्चन लिया सारे क्वेश्चन आपके अच्छे क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या बोला, the number which when multiplied with root three plus root two gives root twelve plus root eighteen. मतलब क्या बोला, वह संख्या जिसे root three plus root two के साथ गुना करने पर रूट बारह प्लस रूट एटीन प्राप्त होता है। बताओ मतलब क्या बोल रहा है कि कोई एक ऐसा नंबर अगर जब हम लोग इसमें मल्टीप्लाई करते हैं, यानी root three plus root two में अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं कोई नंबर, मान लो एक्स नंबर मल्टीप्लाई करते हैं, तो प्राप्त क्या हो रहा है, root twelve plus root eighteen. तो वही पूछ रहा है, बताओ वो नंबर क्या होगा, यानी वो संख्या क्या होगा, यानी एक्स का ही वैल्यू आपसे पूछ रहा है, बताओ। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो अगर ये नंबर को अगर हम किसी नंबर एक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये नंबर मिल रहा है, तो अब आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, एक्स को यही रहने दो, एक्स को यहीं रहने दो तो रूट ट्वेल्व हो जाएगा यहाँ पास प्लस रूट एटीन, और नीचे में क्या हो जाएगा, ये नीचे आ जाएगा तो root three plus root two हो गया कि नहीं हो गया। ध्यान से देखो, ऐसे तो मैं लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता हूँ, यानी अब आप इसको सॉल्व कर लो, एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। समझ रहे हो, मैं ये सारा चीज़ अभी हटाता हूँ, अच्छा से लिखते हैं अब आपका। तो क्या था मेरा यहाँ पास root twelve plus root eighteen और नीचे में आपका हो जाएगा root three plus root two. अब क्या करेंगे, ऊपर नीचे रेशनलाइज कर लेंगे, यानी root three minus root two से मल्टीप्लाई कर लेंगे या root three minus root two से नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब आप देख सकते हो यहाँ a plus b a minus b, तीन से दो जाएगा एक हो जाएगा, क्लियर। यानी ऊपर का ही आपको केवल सॉल्व करना है। तो बारह देखो रूट बारह और रूट थ्री कितना हो जाएगा, रूट छत्तीस हो जाएगा, मैं लिख ही देता हूँ, ठीक है, रूट छत्तीस हो गया। फिर बारह को दो से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। फिर अठारह को तीन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। अठारह को गुना करेंगे दो से क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। अब आप देख सकते हो ये ये तो कट जाएगा, और आपको पता है ना नीचे वन था तो कुछ आपको लिखने का जरूरत नहीं है, यानी आपका क्या बचा केवल minus two minus root twelve और प्लस रूट फिफ्टीन, यही बचा। अब इसको भी सॉल्व कर लो, मैं इसको हटाता हूँ यहाँ से, इसको इरेज कर लेता हूँ। अब आप इसको रूट ट्वेल्व ट्वेंटी फोर को बाहर निकाल दो, इसको भी बाहर निकाल दो, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा टू रूट सिक्स हो जाएगा। अगर अगर चौवन को बाहर निकालोगे तो क्या बच जाएगा, ये आपका ये हो जाएगा प्लस थ्री रूट सिक्स हो जाएगा, क्योंकि देख सकते हो तीन नौ और नौ छः चौवन। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या बचेगा, केवल केवल बचेगा रूट सिक्स। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड, क्योंकि यही मेरा x हो गया, यानी अगर रूट सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो ये नंबर आपका बन गया। अब अब चाहो तो यहाँ पर ऑप्शन से भी आप बना सकते थे कि ऐसा नंबर क्या मल्टीप्लाई करेंगे जो ये बन जाएगा। तो रूट सिक्स से अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जा रहा, अठारह बन गया। रूट छः को दो से गुना करोगे तो बारह बन जाएगा। तो ऐसे भी आप चेक कर सकते हो, तो कोई जरूरी नहीं आपको ये सब बनाने का, ठीक है। चलिए फिलहाल यहाँ तो छोटा नंबर था तो इसलिए आप ऑप्शन से चेक कर सकते हो, अगर कोई बड़ा नंबर मिलता तो फिर तो वैसे ही बनाना पड़ता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो आप लोग। अब यहाँ पर x का वैल्यू, y का वैल्यू, z का वैल्यू दे रखा है। आपसे पूछा x square y square z square minus x y y z z x, बताओ इसका मान बताओ कैसे करोगे सॉल्व। तो देखो ध्यान से देखो, आपको कुछ करने का जरूरत नहीं है। आप मत सोचना कि एक्स स्क्वायर पहले वैल्यू निकालोगे, वाई स्क्वायर निकालोगे, जेड स्क्वायर निकालोगे, ऐसे करने का कोई भी जरूरत नहीं है। ध्यान से देखो एक्स स्क्वायर और यहाँ पर एक्स वाई है। मैं अगर एक्स कॉमन लेता हूँ तो ये मेरा क्या बच जाएगा, एक्स माइनस वाई हो जाएगा। केवल मैं इस वजह से कॉमन लिया हूँ, एक्स स्क्वायर को एक्स वाई से कॉमन ले रहा हूँ एक्स। उसी तरीका से वाई स्क्वायर को वाई जेड से कॉमन लेता हूँ तो ये मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पास वाई वाई माइनस जेड हो जाएगा। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर है। अब जेड को भी कॉमन लेंगे उसी तरीका से, तो जेड जब कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, जेड माइनस एक्स। अब आपको कुछ समझ आया अब मैं क्या करने वाला हूँ, तो बस क्योंकि यहाँ पर नंबर भी देखो 2015 2014, अब आप x और y का जगह में अगर आप उसका वैल्यू डालोगे तो 2015 में से 14 जाएगा तो कितना बचेगा, केवल वन ही बचेगा। तो वन को मल्टीप्लाई करोगे x से, यानी मैं बोल सकता हूँ 2015 ही होगा वो नंबर, प्लस y minus Z, तो 2014 में से 2013 जाएगा तो कितना बचेगा, केवल 1 बचेगा, यानी यहाँ पर भी y का वैल्यू क्या हो जाएगा, केवल 2014 हो जाएगा, प्लस z का वैल्यू क्या है, 2013 है, z minus x, अब देखो z minus x, तो जो x का वैल्यू है वो 2 ज़्यादा है, ठीक है, x का वैल्यू है जो 2 ज़्यादा है, तो यानी यहाँ पर क्या आएगा, माइनस टू आ जाएगा। अब आप सॉल्व कर लो तो 2015 2014 कितना हो जा रहा है ये आपका 2029 हो जाएगा, और यहाँ पर गुना हो जाएगा तो, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा 2026 हो जाएगा। तो 2026 आपका 29 में से 26 जाएगा कितना बचेगा, 3 बचेगा। Correct answer option number first. Clear? देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपको स्टेप लिखने का जरूरत नहीं है जब आप चीज़ों को समझोगे तो। नहीं समझ रहे हो चीज़ों को तब जाके आप स्टेप लिखो, जरूरी है फिर आपके लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो, कंफ्यूज मत होना ये क्वेश्चन में फिलहाल। यहाँ पर देखो 137 गुना 137 है, 137 गुना मल्टीप्लाई में 133 है, 133 133। ध्यान से देखो, सारे नंबर को अच्छे से ऑब्जर्व करो, आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि ये है क्या। अगर आप देखते हो तो सबसे पहले देखो, अगर मैं यहाँ पर 137 को अगर ए मान लेता हूँ और 133 को मैं बी मान लेता हूँ, ध्यान से देखना, तो मैं इसको अगर लिखना चाहूँ तो किस तरीके से लिख सकता हूँ, A square plus A B plus B square, नीचे में क्या हो जाएगा A cube minus B cube. बोलो ये ऐसे ही होगा कि नहीं होगा? ऐसे ही होगा। अब आप देख सकते हो, अगर आपको कुछ समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलो मैं इसको हटा भी देता हूँ थोड़ी देर के लिए, मान लो मेरा क्वेश्चन इस तरीके से है, चलो मैं इसको हटा के अब मैं कुछ बात करता हूँ। चलो मैं मानता हूँ कि ए माइनस बी का ए माइनस एक sorry A cube minus B cube का फॉर्मूला होता है क्या, A minus B A square plus A B plus B square. आप जानते हो कि नहीं जानते हो? अगर मैं इसी चीज को अगर नीचे लेके आ जाऊं, इसी चीज को मैं अगर नीचे लेके आ जाऊं, ये वाले चीज को अगर मैं नीचे लेके आ जाऊं, तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, A square plus A B plus B square हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? यानी अब आप देख सकते हो, यानी इत, इतना का मतलब क्या होता है, ए माइनस बी होता है। अब ये वाला जो क्वेश्चन में दे रखा था वो जस्ट उल्टा है इसका, A square plus A B plus B square है और divided by A cube minus B cube है, मगर यहाँ पर क्या है, पहले आपका A cube minus B cube है तब जाके ये वाला है। तो मतलब आप बोल सकते हो इसके जगह पे आपका ये किसके बराबर हो जाएगा, ये किसके बराबर हो जाएगा, तो one by A minus B के बराबर होगा। बात समझ रहे हो? तो बस अब आप देख सकते हो, यानी इतने इसका बराबर क्या हो जाता, वन ए माइनस बी होता। अब आप देख सकते हो यानी ए माइनस बी क्या है, 137 और 133 है, तो 137 में से आपका 133 जाएगा तो कितना बचेगा, 4 ही बचेगा, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा। तो correct answer option number third. Clear? तो ये भी चीज़ आपको केवल समझने का था, अगर समझ जाते तो इतना करने का कुछ जरूरत नहीं था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। निम्नलिखित में से क्या सही है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा ऑर्डर सही है, ठीक है, कौन सा ऑर्डर सही है, केवल आपको ये बताना है। बताओ।
तो देखो यहाँ पर ऑप्शन में अगर आप देखते हो तो दो बटा तीन है, तीन बटा पाँच है और ग्यारह बटा पंद्रह है। सारे ऑप्शन में देखोगे तो यही तीन नंबर आपको दिख रहा है, ठीक है। तो पहला तो तरीका है कि आप क्या कर सकते हो, अगर ये चीज़ को अगर आप सिंप्लीफाई कर सकते हो तो फिर आपको कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं दो बटा तीन का वैल्यू क्या होता है, पॉइंट सिक्स सिक्स होता है। तीन बटा पाँच का वैल्यू क्या होता है, तीन बटा पाँच का वैल्यू क्या होता है, सिक्सटी परसेंट, मतलब पॉइंट सिक्स बोल सकते हैं या फिर पॉइंट सिक्सटी बोल लो। क्लियर। ग्यारह बटा पंद्रह, ग्यारह बटा पंद्रह को अगर आप सॉल्व करते हो तो क्या हो जाता है, पंद्रह सते एक सौ पाँच, मतलब करीब करीब अगर आंसर की बात करेंगे तो ये आपका पॉइंट सेवन है, मतलब सेवेंटी के पार ही होगा अप्रोक्स में। अब आपको यही नंबर को तो अरेंज करने बोला है, तो सबसे छोटा नंबर कौन सा दिख रहा है आपको, तो सबसे छोटा नंबर ये आपको पॉइंट सिक्स जीरो दिख रहा होगा, फिर उसके बाद पॉइंट सिक्स सिक्स दिख रहा है, और सबसे बड़ा नंबर क्या है, पॉइंट सेवन है। बस यही चीज़ आपको यहाँ पर देखना था। ऑप्शन का हेल्प लेते हो तो आपको पता चल रहा था ये आंसर ये आंसर कभी नहीं होगा, यानी ऑप्शन में आपको दिख गया या तो फर्स्ट या तो सेकंड। सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तीन बटा पाँच, तो सबसे छोटा आंसर पहले क्या हो जाएगा, मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड, तीन बटा पाँच, फिर उससे आपका बड़ा होगा दो बटा तीन और उससे बड़ा होगा ग्यारह बटा पंद्रह। क्लियर, उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को समझ आया होगा। और वरना अगर आप ये चीज़ नहीं कर पाते हो, अगर ये चीज़ नहीं कर पाते हो तो आप क्या करो, सीधा सीधा इस तरीका से ये नंबर को लिखो, तो यहाँ पर पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह, यानी एलसीएम ले लो, पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह से आप तीनों नंबर में गुना कर दो, तो यहाँ भी पंद्रह से गुना कर दो, यहाँ भी पंद्रह से गुना कर दो, यहाँ भी पंद्रह से गुना कर दो, तो ये नंबर क्या बन गया, पाँच दो दस बन गया, ये नंबर क्या बन गया, तीन तीन नौ बन गया, और ये नंबर क्या बन गया, ग्यारह बन गया। अब तो बता सकते हो ना कि कौन सा नंबर छोटा उससे बड़ा बड़ा, यानी नौ दस ग्यारह, तरीका होता है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, what is the value, मतलब एक्स का, एक्स का वैल्यू आपको बताना है, जल्दी से बताओ उसका आंसर क्या होगा। तो देखो कोई ट्रिक अगर आपको नहीं भी पता है ना, मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर आपको कोई ट्रिक नहीं भी पता है तो आसानी तरीका से आराम से सॉल्व करना कभी भी गलत नहीं होगा। सबसे पहले हम लोग जानते हैं ये वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे, यानी two plus one by three, तो ये बताओ इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ रहा है आपका, सात बटा तीन आ रहा है। अब आपको पता होगा अगर ये इस तरीका से one plus one by seven by three हो जाएगा तो ये क्या होता है, ऊपर चला जाएगा, चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा, तो ये क्या कहलाएगा, यानी one plus three by seven आपका कहलाएगा। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, सात और सात तीन दस, यानी दस बटा सात हो जाएगा। मतलब आप इतना सॉल्व कर चुके हो जिसका वैल्यू क्या आया है, दस बटा सात आया है। अब मैं ये सारा चीज़ हटाता हूँ, जितना भी बड़ा रहे कोई तकलीफ की बात नहीं, ये सब चीज़ केवल मैं समझा रहा हूँ आपको, करने का कोई भी जरूरत नहीं है। ये दस बटा सात आ गया तो ये सात क्या ऊपर चला जाएगा, यानी मैं बोल सकता हूँ ये क्या हो गया आपका सात बटा दस हो गया और इक्वल टू टू हो गया। अब ये वाला चीज़ को यहाँ भेज दो, यानी सात बटा दस हो गया, तो दस दो बीस और बीस में से सात, सात जाएगा कितना जाएगा तेरह, यानी आंसर क्या हो जाएगा तेरह बटा दस एक्स का value, correct answer option number second. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो। और देख लो ये सब जो क्वेश्चन है ना वो न्यूमेरिकल एबिलिटी के ही अंदर में आएंगे आपका। यदि किसी संख्या का 20% को 20 में जोड़ने पर स्वयं वही संख्या बन जाती है तो वो संख्या क्या है बताओ। मतलब कि कोई संख्या का 20%, तो कोई संख्या का 20% मतलब x by five, x by five, x by five क्या होता है, 20% होता है, ये जानते हो कि नहीं जानते हो? तो कोई संख्या मान लो x है, उसका 20% क्या हो गया x by five, उसमें अगर हम लोग 20 जोड़ते हैं तो वही संख्या बन जाएगा, यानी x बन जाएगा। तो बस इसको सॉल्व कर लो, वो नंबर आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, x by five वहाँ चला जाएगा, यानी ये x by five यहाँ आ चुका है आपका। तो पाँच फाइव एक्स और x फोर एक्स, यानी twenty four x by five. अब यहाँ से चार से कट जाएगा पाँच बार में, और पाँच पाँच पच्चीस हो गया, यानी x का वैल्यू क्या हो गया ट्वेंटी फाइव। तो correct answer option number second. आप चाहते तो ऑप्शन से भी इसको अच्छा से बना सकते थे, क्योंकि 25% का 20 कितना होता है, मतलब 20% निकालो 25 का, तो ये क्या हो जाता है 5 हो जाता है। 5 में अगर आप 20 जोड़ दोगे तो क्या हो गया 25 बन गया कि नहीं बन गया, सीधा सीधा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। ये भी अच्छा क्वेश्चन है और ये भी आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी के ही अंदर आएंगे। यहाँ पर कोई फॉर्मूला और फॉर्मूला का कोई जरूरत नहीं है, केवल आपको बनाना है। आपको यहाँ पर क्या बोला, तेल का एक डिब्बा चार बटा पाँच भरा हुआ था, जब डिब्बे में छह बोतल तेल निकाल निकाला गया, उसमें चार बोतल तेल डाला गया तो वो तीन बटा चार भरा हुआ था। तो डिब्बे में बोतल तेल, मतलब डिब्बे में कितने बोतल तेल आ सकता है, ठीक है। साथ में क्या बोल रखा है कि सभी बोतलों का आयतन समान है। चलो बताओ, समझ गए ना। तेल का कोई एक डिब्बा है जो आपका पहले से चार बटा पाँच भार, मतलब चार बटा पाँच भरा हुआ था, जब डिब्बे में से छह बोतल निकालकर चार बोतल डाला गया तब फिर आपका तीन बटा चार भरा हुआ था। तो वही बता रहे हैं कि टोटल आपका उस डिब्बे में कितने तेल के बोतल आ सकते हैं, बताओ। तो आप समझ सकते हो अगर ये चार बटा पाँच पहले से भरा हुआ है, जब ये हरकत करने के बाद आपका तीन बटा चार भरा हुआ है, तो सबसे पहले आप टोटल क्या मानोगे, टोटल कैपेसिटी। तो पाँच और चार का एलसीएम निकाल लो सीधा सीधा, तो पाँच और चार का एलसीएम कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो चलो आप मान लो कि बीस एन आपका बोतल का कैपेसिटी है। क्लियर, यहां तक सबको समझ आ रहा है ना। हम लोगों ने मान लिया कि ट्वेंटी एन बोतल का कैपेसिटी है। अब जैसा क्वेश्चन बोला बस वैसा करो। तो अगर ट्वेंटी एन मेरा बोतल का पूरा कैपेसिटी है तो पहले से चार बटा पाँच भरा हुआ है, तो चार बटा पाँच कितना हो जाएगा बीस का, चार बटा पाँच बीस का कितना हो जाएगा, तो सोलह, यानी पहले से भरा हुआ है, यानी सिक्सटीन एन हो गया। तो देखो पहले आपका छह बोतल निकाला गया, फिर बाद में चार बोतल डाल दिया गया, मतलब ये प्लस सिक्स आर सॉरी छः मतलब छः बोतल निकाला गया है ना, तो यानी माइनस सिक्स हो जाएगा और प्लस फोर हो जाएगा। क्लियर। फिर क्या बोलता है, जब आपका छह बोतल निकाल कर चार बोतल डाला जाता है तो तीन बटा चार भर गया, तो अब बीस एन का तीन बटा चार भर गया, यानी तो मैं क्या बोल सकता हूँ, इसका तीन बटा चार कितना हो जाएगा, पंद्रह, यानी ये किसके बराबर हो जाएगा, पंद्रह एन के बराबर हो जाएगा। अब सॉल्व कर लो तो छः से चार जाएगा दो, तो दो वहाँ चला जाएगा, यानी एन का वैल्यू क्या आ गया, दो आ गया। जब एन का वैल्यू दो आ गया तो बीस एन मेरा टोटल था, तो एन का वैल्यू दो, तो मतलब चालीस कैपेसिटी, तो correct answer option number second. Clear, कोई टेंशन वाली बात नहीं, डायरेक्ट आपको बनाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो। चलिए जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। यहाँ A cube minus B cube आपको दे रखा है, ए माइनस बी दे रखा, ए बी का मान आपसे पूछ रहा है, बताओ जल्दी से बताओ, कोई आपको जरूरत नहीं है ज़्यादा कुछ, अगर फॉर्मूला पता है आपको ए माइनस बी का होल क्यूब तो आप आसानी से बना सकते हो इसका आंसर। जल्दी से बताओ उसका आंसर क्या है। या फिर अगर आपको वैल्यू नहीं भी पता है तो आप थोड़ा सा अगर दिमाग लगाओगे, थोड़ा सा सोचोगे कि ये नंबर ए और बी क्या हो सकता है, तो वैसे भी आप बता सकते हो, क्योंकि कुछ खास बड़ा नंबर नहीं है। ए माइनस बी आपका एक हो जा रहा है, अगर आप थोड़ा सोचोगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा ए और बी का वैल्यू क्या होगा। ऑप्शन का भी हेल्प ले सकते हो, आपके पास ऑप्शन भी तो है ना। जल्दी से बताओ उसका आंसर क्या होगा। तो देखो आप ऑप्शन से मदद से कैसे सॉल्व कर सकते हो, तो देखो ध्यान से, ए क्यूब बी क्यूब ये आपका इक्यानवे और ए माइनस बी आपके पास वन है, तो यहां से आपको इतना तो पता चल गया कि आपसे पूछा क्या है, ए और बी पूछा है। तो जाहिर सी बात है, अगर मान लो कोई भी ऑप्शन उठाओ आप, ये सत्ताईस अगर ऑप्शन उठाते हो तो ए बी का वैल्यू अगर सत्ताईस है तो इसका मतलब नौ गुना तीन सत्ताईस बन सकता है। सत्ताईस किस तरीका से आप गुना करके बना सकते हो, तीन गुना नौ या फिर नौ गुना तीन, यही ना करके बना सकते हो, या फिर सत्ताईस गुना एक, तो सत्ताईस गुना एक जब आप रखोगे तो यहाँ पर देखो ना कभी सेटिस्फाई कर रहा है क्या, नौ से तीन जाएगा छः होना चाहिए, जो कि यहाँ पर कभी हो ही नहीं रहा, यानी ये नंबर तो कभी बनने का है ही नहीं। अब छः की बात करेंगे तो मुझे बताओ छः को किस तरीका से गुना कर सकते हो, दो गुना तीन कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, और कुछ कर सकते हो नहीं कर सकते हो, तो तीन से दो जाएगा एक, ये तो सही है, तीन से दो जाएगा एक, मगर इस वाले कंडीशन में आप कभी सेटिस्फाई करके कर पाओगे ये चीज, नहीं कर पाओगे, क्योंकि तीन का क्यूब कितना होता है सत्ताईस होता है, दो का क्यूब कितना होता है आठ होता है, तो सत्ताईस में से आठ जाएगा कितना हो जाएगा उन्नीस हो जाएगा, यानी ये भी नहीं होगा। अब आप समझ गए, यानी नौ की बात करेंगे तो ये तीन गुना तीन ही होगा, तो ये तो कभी पॉसिबल ही नहीं है, यानी इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, क्योंकि आप जानते हो तीस कैसे बना सकते हो, छः गुना पाँच आप बना सकते हो, तो छः से पाँच जाएगा वन, और छः का क्यूब कर लो पाँच का क्यूब कर लो, दोनों का अंतर देख लेना इक्यानवे आएगा। तो ये स्मार्टनेस हुआ, अगर आप ये चीज़ को समझ रहे हो तो इतना जल्दी इसको भी आप सॉल्व कर सकते हो, वरना अगर आप चीज़ को नहीं समझ रहे हो तो फिर क्या करोगे, सीधा सीधा आपको बेसिक से जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ए माइनस बी का होल क्यूब कर लो, ए माइनस बी का होल क्यूब कर लोगे तो ये क्या हो जाएगा, ए माइनस, मैं करके भी दिखा देता हूँ ताकि सभी लोगों को समझ आ जाए, तो वन का क्यूब वन ही होगा, तो a minus b, a cube minus b cube minus three a b a minus b. अब आप यहाँ से कर सकते हो आसानी से, ये इसका वैल्यू आपके पास इक्यानवे रखा हुआ है, ठीक है, ये 91 है। यहाँ पर देखो ए माइनस बी का वैल्यू क्या है, वन होगा, यानी इसका जगह पे आप वन रख सकते हो। ये थ्री बी वहाँ चला जाएगा, ये इक्यानवे एक यहाँ आ जाएगा और ये थ्री ए बी वहाँ चला गया, तो नब्बे हो जाएगा। नब्बे को तीन से काटोगे तो क्या हो जाएगा, तीस ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो, एक छोटा सा सिंप्लीफिकेशन है, जल्दी से ट्राई करो, बताओ इसका आंसर क्या होगा। बस बोर्ड मास को ध्यान देना कभी भी। देखो सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं इसको ये पार्ट आपका अलग हो गया और ये पूरा पार्ट आपका अलग है, ध्यान से देखो। कभी भी अगर आप कंफ्यूज होते हो ना बोर्ड मास में तो ब्रेक करना सीखो कि कैसे तोड़ेंगे अलग अलग करके। तो पहले इतना को सॉल्व करो फिर इसको सॉल्व कर लो, जिसको आपका मर्जी है। तो नौ गुना सात फोर्टी नाइन यहाँ हो गया, आठ बटा बारह हो गया, तो चार से काटेंगे दो और तीन बार में, और यहाँ सात से काटेंगे सात बार में, यानी सात तिया इक्कीस हो गया। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सात तिया इक्कीस हो गया, तो क्या हो गया, नौ तिया सत्ताईस, और सत्ताईस और चौदह कितना हो गया, इकतालीस हो गया, यानी correct answer option number first. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, अब इसको ट्राई करो, ये भी दमदार क्वेश्चन है, बताओ उसका आंसर क्या होगा। अब यही क्वेश्चन मिल जाएगा एग्जाम में तो आप डेफिनेटली मुझे लगता है छोड़ दोगे, क्योंकि आपके पास समय उतना नहीं रहेगा कि आप सोचोगे ये क्या कर रहा है, इतना मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे होगा। नंबर को ध्यान से देखोगे तो आपको नंबर ही पता चलेगा कि ये नंबर किस तरीका से बन रहा है। देखो ध्यान से, अगर मैं इसको देखता हूं कि ये ब्रैकेट में है सबसे पहले और ये 99 से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो सबसे पहले मुझे बताओ ये 999 और ये 692 इस तरीका से आपका नंबर है। तो अगर आप इसको ब्रेक करना चाहो तो कैसे ब्रेक करते हो, 999 प्लस 692 और ये 693। बोलो ऐसे आप करते हो कि नहीं करते हो? समझ आया मैं क्या बोल रहा हूँ? अब आप जब समझ सकते हो, यानी 99 को एक बार इससे मल्टीप्लाई करो और एक बार 99 को इससे मल्टीप्लाई करो, तभी जाके आपका ब्रेक खुलेगा, खुलेगा ना। तो बस मैं ये चीज़ आपका यहाँ करने वाला हूँ, तो मैं हटाता हूँ इसको अभी फिलहाल। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन बाई सेवन हो जाएगा plus nine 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 into nine nine, यहाँ पर फिर plus six nine two six nine three और ये आपका नाइन्टी नाइन हो जाएगा। बोलो क्लियर है? अब आप ध्यान से देख सकते हो, अगर ये इस तरीका से मैं लिख सकता हूँ तो इस जगह पे अब मैं क्या कर सकता हूँ, कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए, कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए तो मैं एक हज़ार में से अगर मैं एक घटा दूँ तो ये मेरा क्या बन जाता है, नौ सौ निन्यानवे, और ये नाइन्टी नाइन को इधर ही लिख दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और यहाँ पर क्या हो जाएगा सिक्स नाइन्टी टू और यहाँ पर आपका सिक्स नाइन्टी थ्री। तो इसको सॉल्व करोगे तो ये क्या हो जाएगा, इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये क्या हो जाएगा सिक्स नाइन टू सिक्स नाइन थ्री और ये आपका नाइन्टी नाइन हो जाएगा। बोलो यहाँ तक सबको क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर होगा यहाँ तक आपको। अब यहाँ पर ध्यान से देखो, अब आप चीज़ों को समझना। यहाँ पर जब ये सॉरी ये आपका प्लस है ना, इधर यहाँ प्लस है। अब देखो यहाँ से ये तो चीज़ कट रहा है कि नहीं कट रहा है, यहाँ पर ध्यान से देख लो 99 आपका ये कट रहा है कि नहीं कट रहा है। ये चीज़ को आप ध्यान से देखोगे तो 11 से काटोगे 9 बार में, 11 से काटोगे 6 और 3 बार में, 9 से काटोगे 7 बार में, कट गया कि नहीं कट गया। अब यहाँ पर अगर मैं इसको अगर इससे मल्टीप्लाई करता हूं तो ये मेरा क्या हो गया nine nine zero zero zero. अब एक बार इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस में 99 हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब मेरे पास बचा क्या क्या, वन बाई सेवन और यहाँ पर क्या बचा six ninety two by seven. अब आप ध्यान से देखो, अगर ये वन बाई सेवन है और ये six six ninety two by seven है तो सेवन सेवन जब आप एलसीएम लोगे इसके बीच में तो ये क्या हो जाएगा ऊपर में सिक्स नाइन्टी टू और प्लस वन यानी सिक्स नाइन्टी थ्री हो जाएगा। जब सेवन से आप इसको काटोगे सिक्स नाइन्टी थ्री को तो आपका बचेगा क्या, नाइन्टी नाइन ही बचेगा, यानी ये पॉजिटिव में बचेगा। जब पॉजिटिव में आएगा तो ये ये तो कट जाना है, यानी इसका आंसर क्या केवल बच जाएगा nine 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 triple zero. Correct answer option number second. Clear? उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को समझ आया होगा। आप लोग जरूर से बनाइएगा, ऐसा मत सोचिएगा कि मैं बना दे रहा हूँ तो आपको बनाने की जरूरत नहीं है, तब तो फिर गलत होगा, आपको बनाना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। एक्स का वैल्यू पूछा है, ध्यान से बनाना, आराम से बनाना, जल्दी से बताओ। तो देखो सबसे पहले ये पार्ट आपको अलग दिख रहा होगा और ये पार्ट आपको अलग दिख रहा होगा, क्योंकि ये बीच में प्लस का साइन दिख रहा है। अब आप जानते हो यहाँ पर minus minus plus plus minus minus, तो यानी आपका स-, अगर सभी नंबर को आप मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या बन जाएगा, पहले तो माइनस का साइन जरूर होगा क्योंकि तीन तो माइनस है तो माइनस का साइन हो जाएगा, चार दो आठ और एट एक्स ए, यानी ये नंबर कुछ इस तरीका से हो गया। अब यहाँ देखो minus minus plus, plus minus minus, यहाँ भी माइनस हो गया, पाँच दो दस और दस और ये बीस एक हो गया, इक्वल टू फोर ए के बराबर है। अब आप सॉल्व कर सकते हो, ये वाला चीज़ यहाँ चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में हो जाएगा, यानी चौबीस A equal to minus eight X A, तो ए से ए कैंसिल हो गया, आठ से काटोगे तीन बार में कट गया, यानी x का वैल्यू क्या आ जाएगा, ये माइनस आप वहां भेज सकते हो, माइनस कॉमन ले लो तो क्या हो जाएगा, ये माइनस थ्री हो जाएगा, x का value correct answer option number second. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। व्हाट इज द वैल्यू, जल्दी से बताओ, उसका वैल्यू बताना है आपको। तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया है फ्रैक्शन को किस तरीके से हम लोग ब्रेक करते हैं। एक सौ, अभी मैंने बताया ना एक सौ ग्या-, एक सौ ग्यारह एक बटा दो है, तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, एक सौ ग्यारह प्लस एक बटा दो लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो, लिख सकते हो। तो जाहिर सी बात है जब मैं सभी 111 को अगर मैं अलग कर दूंगा तो ये कितने तो बन जाएंगे, टोटल 5 तो बन जाएंगे, यानी 111 का 5 से गुना कर दो, यानी ये क्या हो गया 5 5 5। क्लियर। प्लस, अब प्लस करेंगे तो बचेगा क्या केवल आपके पास one by two, one by six, one by twelve, one by twenty और लास्ट में आपका वन बाई थर्टी।
अब आपको इसी को केवल सॉल्व करना है, कुछ पूरा सॉल्व नहीं करना है। तो देखो दो और छः कितना हो गया, दो छः बारह बीस और तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, तो एलसीएम आपका कितना हो गया, साठ हो गया। तो दो से आप करोगे तो ये कितना हो जाएगा, तीस आ जाएगा, प्लस दस आ जाएगा, प्लस पाँच आ जाएगा, बीस से करोगे तो तीन आ जाएगा, तीस से करोगे तो दो आ जाएगा। अब आप सबको सॉल्व कर लो तो तीस और दस चालीस और चालीस पाँच पैंतालीस और पैंतालीस तीन अड़तालीस और अड़तालीस दो पचास, यानी पचास बटा साठ आया। तो इस जीरो से जीरो कैंसिल, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, पाँच सौ पचपन प्लस पाँच बटा छः, यानी correct answer option number third. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। एक्स का वैल्यू पूछा है, जल्दी से बताओ, फटाफट बताओ आंसर का क्या होगा सब। एक्स का वैल्यू पूछा है तो देखो कोई जरूरत नहीं है कि आपको सत्रह का स्क्वायर निकालना है, नौ का स्क्वायर निकालना तब जाके लेस करोगे, क्योंकि आपको पता है ये A square minus B square के फॉर्म में आ रहा है, यानी A plus B A minus B product कर देंगे तो सत्रह से नौ जाएगा कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, और सत्रह और नौ कितना होता है, छब्बीस होता है। हो गया कि नहीं होता है? तो ये किसके बराबर, तेरह एक्स स्क्वायर के बराबर है। तो तेरह से आप काट सकते हो कितना, दो बार में, दो बार में काट सकते हो, सत्रह, एक सेकंड, सत्रह नौ छब्बीस हो गया और आठ अठारह, ये आठ हो गया ना, ये आपका ये ये कितना हो जाएगा, सत्रह नौ छब्बीस हो गया और सत्रह में से यहाँ पे जाएगा तो कितना हो जाएगा, तो अठारह मैंने गलती से लिखी, वही मैं बोल रहा हूँ आठ होगा ना, सत्रह से नौ जाएगा आठ हो जाएगा, आठ नौ सत्रह, आठ और दो कितना हो गया, सोलह हो गया, एक्स स्क्वायर सोलह, तो एक्स का वैल्यू क्या हो गया, चार। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। वही देख रहा था मैं, अठारह दो छत्तीस, छत्तीस छः का स्क्वायर कहाँ आपको दिख रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो। अब ये इस तरीके का क्वेश्चन भी आपके न्यूमेरिकल एबिलिटी में ही आपके आ जाते हैं। यहाँ पर क्या बोला, एक दो अंकों वाली संख्या के अंकों का गुणनफल ग्यारह है, यदि हम संख्या में पैंतालीस जोड़ दे तो नई संख्या अंकों के इंटरचेंज कर बनी बनी है, तो वह संख्या क्या है। समझ गया क्वेश्चन? मतलब कोई दो डिजिट का नंबर है, कोई दो डिजिट का नंबर है। अब यहाँ पर क्या बोला, कोई दो डिजिट का नंबर, सपोज that आप मान लो सेवेंटी टू है, ठीक है, ये दो डिजिट का नंबर है। अगर ये दो डिजिट में नंबर में अगर हम पैंतालीस जोड़ते हैं, अगर ये दो डिजिट में नंबर में अगर हम पैंतालीस जोड़ते हैं तो वो नंबर जो भी मेरा बन के आएगा वो इस नंबर का उल्टा कर देंगे, तब मेरा वो नंबर के बराबर होगा। ये आपका क्वेश्चन है। तो ये इस तरीके का क्वेश्चन कभी भी मिले ना तो ऑप्शन का मदद लो, कोई जरूरत नहीं है आपको बनाने का, बना के आपको लेंदी हो जाएगा, केवल केवल और केवल लेंदी होगा, क्योंकि टू डिजिट नंबर है, टू डिजिट नंबर को आप टेन एक्स प्लस वाई मानोगे तो इक्वेशन बन जाएगा एक्स और वाई का, एक्स और वाई फिर आप वैल्यू निकालोगे तो बहुत लेंदी हो जाएगा, कोई जरूरत नहीं आपको इसे बनाने का, ठीक है। यहाँ पर जैसा क्वेश्चन बोला बस वैसा करो। बोला है कोई दो डिजिट का नंबर है जिसका सम ग्यारह है, तो जाहिर सी बात है ऑप्शन में देखेंगे तो आठ और तीन ग्यारह होता है, तीन और आठ ग्यारह होता है, छः और चार दस होता है, यानी ये आंसर कभी नहीं होगा, ये आंसर कभी नहीं होगा। देखो दो ऑप्शन तो पहले ही खत्म हो गया। बोल रहा है कि दो, अगर ये दो न-, मतलब ये नंबर में अगर 45 जोड़ते हैं तो देखो तिरासी में अगर आप 45 जोड़ोगे तो ये क्या बन जाएगा, पाँच तीन, पाँच तीन आठ और आठ चार बारह, एक सौ अट्ठाईस बन गया। जब ये 128 बन रहा है तो इस नंबर को जब हम उल्टा करेंगे तो क्या ये नंबर वही बन रहा है क्या? नहीं बन रहा, यानी ये भी आंसर नहीं होगा। अगर अड़तीस में, अड़तीस में अगर हम 45 जोड़ते हैं तो ये क्या नंबर बन गया, ये बन गया तिरासी। अब हम 38 को अगर हम इंटरचेंज करेंगे नंबर तो ये मेरा 83 के जैसा बना है कि नहीं बना, यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको जल्दी से ट्राई करो, एक्स का वैल्यू बताना है। तो ये क्वेश्चन हम लोग पहले भी इस तरीके का क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, बताओ फिलहाल इसका आंसर क्या होगा, एक्स का मान बताना है। तो देखो सबसे पहले ट्रिक की बात करें तो देखो 380, 380 को आप किस तरीका से ब्रेक करोगे जिसमें दोनों नंबर का डिफरेंस में केवल 1 का होना चाहिए। बात समझ रहे हो, यानी अगर मैं 20 को 19 से गुना करता हूं तो ये नंबर मेरा क्या बन जाएगा, 380 बन जाएगा। और इन दोनों नंबर के बीच में डिफरेंस भी कितना है, 1 का डिफरेंस है। जब 1 का डिफरेंस है तो अब मैं बता चुका हूं यहाँ अगर प्लस का साइन है तो सबसे बड़ा नंबर मेरा आंसर कहलाएगा, यानी x का वैल्यू 20 होगा। क्लियर। अगर x का जगह अगर माइनस रहता तो फिर मेरा आंसर क्या होता, 19 होता। तो प्लस में बड़ा वाला नंबर और माइनस में छोटा वाला नंबर होता है। क्लियर। मगर ध्यान दीजिएगा इसको जिस भी तरीका से प्रोडक्ट तोड़ोगे तो याद रखिएगा ये दोनों के बीच में डिफरेंस आपका 1 ही होना चाहिए। क्लियर। वरना आपके दिमाग में ऐसे भी आ रहा होगा कि मैं ऐसे भी तो कर सकता था ना, 190 गुना 2 ये भी तो होता है 380, होता है कि नहीं होता है। मगर मेरे भाई इसका डिफरेंस आपको देखो, ये डिफरेंस आपका 188 है, तो इस प्रकार ब्रेक कर रहा है जिसका डिफरेंस आपका केवल 1 का ही हो, तभी आप प्लस माइनस वाला लगाना। क्लियर, माफ कीजिएगा। वरना एक चीज अगर बेसिक की बात करें तो बेसिक से भी आप सॉल्व कर सकते हो, x इक्वल टू ये 380 और ये क्या होगा, इतना का वैल्यू अगर x दे रखा तो इसका जगह मैं x भी लिख सकता हूँ। अब दोनों जगह स्क्वायर कर दो तो ये क्या हो जाएगा, x स्क्वायर इक्वल टू 380 प्लस x हो जाएगा, ये x हो जाएगा, ठीक है, x स्क्वायर माइनस एक्स और ये माइनस तीन सौ अस्सी इक्वल टू जीरो। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया है, अब इसको सॉल्व कर लो, x का वैल्यू आ जाएगा। तो एक वैल्यू पॉजिटिव में आएगा, एक वैल्यू नेगेटिव में आएगा, तो पॉजिटिव वाला वैल्यू लेंगे तो correct answer option number first ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको ट्राई करो, फाइंड द वैल्यू, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। फाइंड द वैल्यू, तो 17 17 17 तीनों के बीच मतलब बेस जो है वो सेम है और ये मल्टीप्लाई है, तो मल्टीप्लाई में क्या करते हैं हम लोग, प्लस करते हैं, तो सीधा सीधा क्या करेंगे, ये 17 को इग्नोर करो, यानी 3.5 प्लस एक्स हो जाएगा, क्योंकि यही इसी को सॉल्व करना है, इक्वल टू 8 के बराबर होगा, तो 3.5 आपका वहां चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा 3.5, तो क्या हो जाएगा 4.5 ही बचेगा, यानी x का वैल्यू 4.5, तो correct answer option number D. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मेरे साथ सेकंड लास्ट क्वेश्चन होगा, जल्दी से बताओ फिलहाल इसका आंसर क्या होगा।
यहाँ पर बोला यदि ए का वर्गमूल बी के धनमूल है तो ए और बी के बीच संबंध ज्ञात कीजिए। बताओ, सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ी अच्छा क्वेश्चन है। बोल रहा है if the square root of A is cube root of B then the relation between A and B. तो जैसा क्वेश्चन बोला बस वैसा करो। स्क्वायर रूट ऑफ ए यानी ए का वर्गमूल, क्लियर, बी के क्यूब रूट के बराबर है, यानी बी के क्यूबिक में बराबर है, मतलब ये बी के बराबर है, यानी ये क्यूबिक है तो क्या तीन का साइन आप लगाओगे थ्री, समझ रहे हो बात को। अब इसको सॉल्व करो। अब कैसे सॉल्व कर सकते हो, तो देखो अगर मैं स्क्वायर करता हूँ, अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो पहले सबसे पहले एक काम करो, अगर आप इसको किस तरीके से लिख सकते हो, तो ए इसको ऐसे लिखते हो कि नहीं लिखते हो, आप लोगों को पता होगा। अगर इसको लिखेंगे तो किस तरीके से लिखेंगे, वन बाई थ्री लिखेंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले आप यहाँ पर एक ऐसे भी कर सकते हो, देखो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, यहाँ पर वन एक बटा दो और एक बटा तीन है, तो आप दोनों का एलसीएम निकाल लो, क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो छः दोनों जगह मल्टीप्लाई कर दो, तो छः से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ए क्यूब बन जाएगा और ये क्या बन जाएगा, बी स्क्वायर बन जाएगा, यानी correct answer option number first. क्या जरूरत है, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, तो पहले एक बार स्क्वायर करो, एक बार फिर क्यूब कर दो, तो जरूरत ही नहीं है। One by two one by three दोनों का एलसीएम निकाल लिए छः, तो छः को दोनों नंबर से मल्टीप्लाई कर लिए, बात खत्म। तो correct answer option number first. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मेरा इसके बाद आपका होमवर्क क्वेश्चन होगा, ठीक है, जैसे कि आपको दिखा देता हूँ। चलिए फिलहाल ये क्वेश्चन है, जल्दी से ट्राई करो, इसके बाद होमवर्क क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर क्या बोला है, छः गुना चौबीस आपको सॉल्व करना है, ठीक है, छः गुना चौबीस प्लस एक सौ छिहत्तर प्लस एक चौदह सौ चालीस और ये भाग है अठारह। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो सॉल्व करते जल्दी जल्दी, ये वाले अंदर में पार्ट आपका एक जगह रखा है, फिर ये आपका अलग है और ये आपका एक अलग है, ठीक है, ब्रेक कर लिया हम लोग। तो छः गुना चौबीस है तो ये क्या हो जाएगा, तो छः चौका छः चौका चौबीस और छः दो बारह, एक सौ चौवालीस हो जाएगा, प्लस एक सौ छिहत्तर हो गया, और यहाँ पर प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, अठारह से काटेंगे कितना बार में, आठ बार में कट जा रहा है, यानी अस्सी बार में कट गया। अब आप देख सकते हो यहाँ पर क्या हो गया, जोड़ दो सबको, एक सेकंड, छः चौका चौबीस, छः चौका चौबीस, छः दो बारह दो चौदह हो गया ना, यहाँ पर, यहाँ पर प्लस ठीक है एक सौ छिहत्तर हो गया, और अठारह से काटेंगे आठ बार में, क्लियर। सॉल्व करो तो यहाँ क्या हो गया, छः चार, देखो यहाँ पर कितना हो रहा है, यहाँ पर छिहत्तर और छः चार दस और छः दो बारह, मतलब ये तीन सौ बीस हो गया, तीन सौ बीस और प्लस अस्सी कितना हो गया, चार सौ हो गया। चार सौ जब बाहर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर। चलिए लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो कि मेरा आप लोग के लिए होमवर्क क्वेश्चन है, तो आप लोग मुझे अब इसका आंसर कमेंट करके बताओ क्या होगा, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है, थ्री के पावर में एम, थ्री के पावर में एन इक्वल टू two into three के पावर में फाइव, एम और एन का मान ज्ञात करना था, ठीक है। तो एम एन का वैल्यू मुझे बताओ क्या होगा, क्लियर, ठीक है। तो अब आप लोग इसका आंसर बताओ। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा, और चैनल पहली दफा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है।